So hello everyone, welcome to chemistry forum. और आज का जो वीडियो है इसमें हम लोग क्लास टेन का NCERT line by line chapter two को स्टार्ट करने जा रहे हैं। इससे पहले तीन वीडियोस अपलोड हो चुके हैं इस सीरीज़ के, जिसमें हमने क्लास टेन के चैप्टर वन को कवर अप किया है। अभी के जो वीडियोस हैं इसमें हम चैप्टर टू को स्टार्ट करने जा रहे हैं। यदि आपको कोई भी इसमें डाउट हो या कंफ्यूजन हो तो आप वहाँ पे कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे ताकि हम उसका रिप्लाई आपको दे पाएँ, आपका कन्फ्यूज़न दूर कर पाएँ। ठीक है, एक्सपेरिमेंट्स जो भी एक्टिविटीज़ बीच में मेंशन है उनके जो वहाँ पे जो एक्सपेरिमेंट किए गए हैं उन एक्सपेरिमेंट्स को हम जल्दी ही अपलोड करने वाले हैं अपने दूसरे यूट्यूब चैनल्स पे, जहाँ पे हम NCERT के हर एक एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करके आपको वहाँ पे दिखाएंगे कि कैसा क्या कंक्लूजन आ रहा है, क्या क्या प्रोडक्ट्स बन रहे हैं। ठीक है, उसके अकॉर्डिंग आप वहाँ पे काम कर सकते हैं, देख सकते हैं। आपको जो भी कन्फ्यूज़न हो आप या सजेशन हो आपका तो आप वहाँ मेंशन कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। चैप्टर टू है जिसमें बता रहे हैं हम लोग acids, bases and salts. Acids को हिंदी में हम अम्ल बोलते हैं, Bases को क्षार बोलते हैं और सॉल्ट को लवण बोलते हैं। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे क्या है, you have learn in your previous classes that sour and bitter taste of food are due to acid and bases. समझ पा रहे हो कि बोल रहे कि जो खाने की चीज़ें होती हैं, ठीक है, जो भी खाने की चीज़ें हैं यहाँ पे, उसमें क्या बोल रहे हैं कि उसमें जो भी आप टेस्ट देख रहे हैं, यदि कोई चीज़ Sour taste है, Sour taste यानी खट्टा टेस्ट हो रहा है या फिर बीटा Bitter taste है, तो वो किस क्यों हो रहा है, वो हो रहा है एसिड और बेस के कारण। ठीक है, क्यों हो रहा है, एसिड एंड Bases के कारण। यदि किसी चीज़ में एसिड प्रेजेंट है तो वो जनरली खट्टा लगता है, और यदि कोई चीज़ में Bases हैं तो वहाँ पे क्या होगा, वो बिटर लगेगा। ठीक है, तो present in them. If someone in family is suffering from a problem of acidity, यदि आपके घर में किसी को एसिडिटी हो गया, ठीक है, यदि किसी को एसिडिटी है तो आप क्या कर सकते हैं, मतलब एसिडिटी कब है, आफ्टर ओवर ईटिंग, मतलब शादी वादी में जाते हैं लोग, क्या करते हैं, भरपेट खाना है। ठीक है, तो भरपेट खाने के चक्कर में क्या होता है, एसिडिटी होता है। Which of the following remedy you suggest as a remedy, मतलब आप बोल रहे हैं कि यदि मान ले किसी बंदे को एसिडिटी हो गया है तो अब आप क्या कर सकते हो, उसको क्या रेमेडी दोगे। दो ऑप्शन दिया है यहाँ पे, लेमन जूस बताया गया है, विनेगर बताया गया, बेकिंग सोडा सॉल्यूशन बताया गया। ठीक है, तो तीन ऑप्शन है आपके पास, लेमन जूस, विनेगर और बेकिंग सोडा। तो इन तीनों में आप क्या देंगे, तो आप प्रीवियस क्लास में आप पढ़ चुके हैं ये चीज़ को कि मतलब यदि आपके पास एसिड बढ़ गया है तो हमको क्या करना पड़ता है, एसिड को कम करना पड़ता है, न्यूट्रलाइज करना पड़ता है। तो एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए हम यूज़ करते हैं बेस का। तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, बेस वहाँ पे एडमिनिस्ट्रेट कर सकते हैं। यहाँ पे बेस आप वहाँ पे देंगे लोगों को, तो उससे क्या होगा, उससे आपका जो भी मतलब एसिड है वहाँ पे वो न्यूट्रलाइज हो जाएगा। ठीक है, तो इसको हम लोग एंटा एसिड के जैसा बोलते थे और एंटा एसिड का यूज़ भी करते हैं, जैसे बोलते हैं इनो, इनो काम सेकंड सिर्फ छः सेकंड में, मतलब बोलते हैं काम शुरू या काम खत्म सिर्फ छः सेकंड में, जो भी है उसका टैग लाइन। ठीक है, इसी तरीके से बोला, बोला गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, which property did you think of while choosing the remedy. ठीक है, रेमेडी जो यहाँ पे बताया गया है एसिडिटी का, तो उसमें आपने क्या फोकस रखा, क्या चीज़ को ध्यान में रखा कि जिससे आपने बेकिंग सोडा को सेलेक्ट किया, समझ पा रहे हैं।
तो बोलोगे सर हमने कुछ ध्यान में नहीं रखा, हमने देखा था टीवी में ऐसा, या फिर तो वो बोलोगे। लेकिन बेसिकली बोला गया है कि आपको देखना है कि यहाँ पे बोला कि आपको क्या फोकस रहना चाहिए था कि एसिड और बेस आपस में एक दूसरे को क्या करते हैं, नलीफाई करते हैं। एसिड बेस के इफेक्ट को क्या करता है, नलीफाई करता है, वो आपके ध्यान में होना चाहिए था, ठीक है। बोला कि which property did you think of while choosing remedy, surely you must have used your knowledge about ability of acids and bases to nullify each other, ठीक है। दूसरा, दूसरा पॉइंट क्या होता है, तो ये, ये आपका क्लियर है। नेक्स्ट पॉइंट जो यहाँ पे बोला है इसमें बोला recall how we tested sour and bitter substance without testing them, ठीक है। अब बोले कि हम लोग किस तरीके से टेस्ट कर रहे थे कि कौन सा सबस्टांस खट्टा होगा या फिर कौन सा सबस्टांस तीखा होगा बिना टेस्ट किए। जैसे मैं बताया हूँ बहुत बार क्लासेस में कि आपको जो डाइल्यूट Acids हैं, जैसे मान लें टमाटो है, टोमेटो या फिर आपके पास आंवला है, है ना, तो ये सब चीज़ को आप टेस्ट करके देख सकते हैं। विनेगर है, थोड़ा सा इसको टेस्ट करके देख सकते हैं, ये एसिड है, Sour taste है, ठीक है। लेकिन जो कंसनट्रेटेड चीज़ें हैं, जैसे मान लो H two S O four है, मिनरल Acids हैं, एच एन ओ थ्री, ये सब, तो यहाँ पे क्या होगा कि मतलब उसको आप टेस्ट नहीं कर सकते। तो आपको क्या बोला गया था कि लैब्स जो होते हैं, लैब्स में क्या लिखा रहता है, इस तरीके से लिखा रहेगा टेस्ट एवरीथिंग, ठीक है, test everything but test, test nothing, test T S T test nothing, ठीक है। मतलब आप किसी हर चीज़ को लैब में जाके मतलब टेस्ट करके नहीं देखेंगे कि कौन सा सावर है, हाँ बताओ ये एसिड है या बेस है, एसिड है या बेस है, तो उसमें आपको ये नहीं करना है कि मतलब सब चीज़ को आप टेस्ट करके नहीं बताएंगे, ठीक है। आपको टेस्ट करना होगा लैब में, मतलब केमिकल डाल के उसका आ, मतलब बोल सकते हो लिटमस टेस्ट कर लो, पीएच टेस्ट कर लो, इसके अकॉर्डिंग आप बोलोगे। लेकिन आप क्या करोगे, आप वहाँ पे उसको अपने टंग में रख के उसको टेस्ट नहीं करोगे, समझ पा रहे हो। तो कोई भी केमिकल्स जो है हजार्डियस हो सकता है कि कुछ रिएक्शन हो गया, हो सके पॉइजनस है, तो आपका हेल्थ के लिए हजार्ड बन सकता है, ठीक है। अब देखो ये चीज़ यहाँ पे बताया गया। नेक्स्ट यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, you already know that acids are sour in taste. आपको पता है कि एसिड का टेस्ट कैसा होता है, खट्टा होता है। And change the colour of blue litmus to red. ये इंपॉर्टेंट लाइन है भाई, ये आपको पता होना चाहिए। बार बार इसे में कन्फ्यूजन होता है किसी को भी कि एसिड किसको कन्वर्ट कर रहा है। तो एसिड बेसिकली क्या कर रहा है, एसिड जो होगा वो क्या करेगा, ब्लू लिटमस को रेड में कन्वर्ट करेगा। एसिड क्या करेगा, ब्लू लिटमस को रेड में कन्वर्ट करेगा, ठीक है। एसिड क्या करेगा, एसिड ब्लू लिटमस को रेड में कन्वर्ट करेगा। तो ये आपके दिमाग में चलना चाहिए। एसिड क्या करेगा, ब्लू लिटमस को रेड कन्वर्ट करेगा। बेस का, बेस के बारे में बोलो, बेस क्या होगा, बिटर होगा, और ये क्या करेगा, चेंज करेगा colour of red litmus to blue. Base क्या करेगा, रेड लिटमस को ब्लू में कन्वर्ट कर देगा। बेस रेड लिटमस को ब्लू में कन्वर्ट करेगा। अब बताओ यहाँ पे बोला गया है लिटमस कैसा इंडिकेटर है? Litmus is a natural indicator. Litmus जैसे आपको पढ़ाया गया है कि इंडिकेटर क्या होता है, इंडिकेटर वैसे सबस्टांस होते हैं जो इंडिकेट करते हैं कोई भी सबस्टांस आइदर बेस है या एसिड है, ठीक है। इसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि लिटमस कैसा इंडिकेटर है, तो लिटमस है नेचुरल इंडिकेटर। और इंडिकेटर को हम लोग क्लासीफाई कर चुके हैं आर्टिफिशियल इंडिकेटर में और नेचुरल इंडिकेटर्स में, ठीक है। तो जो नेचुरल इंडिकेटर्स होता है उसमें मतलब वो नेचर में मिलता है, जैसे हिबिस्कस फ्लावर हो गया, ऑनियन के बारे में बोले हैं, क्लोव्स के बारे में, है ना, वेनिला एसेंस के बारे में। तो लिटमस भी इसी तरीके का नेचुरल इंडिकेटर है। टर्मरिक भी, टर्मरिक भी जो है वो भी क्या है, अनदर नेचुरल इंडिकेटर, ठीक है। टर्मरिक के बारे में बताएं कि जैसे हम कुछ सब्जी वब्जी खा रहे हैं, कभी पैंट में गिर गया या फिर शर्ट में गिर गया तो क्या होता है, येलो स्टेन हो जाता है। अब उसको आप साबुन से साफ़ करते हैं या सर्फ से साफ़ करते हैं तो वो बेसिकली कैसा रेड कलर का हो जाता है। तो इससे आपको पता चल रहा है कि जो आपका वहाँ पे टर्मरिक था, खाने में आप टर्मरिक डाले थे इसलिए वहाँ पे येलो स्टेन लगा, ठीक है। अब वो येलो स्टेन में क्या हो रहा है, वो येलो स्टेन में जब आप कोई बेस डाल रहे हैं, साबुन में बेस होता है जनरली, तो आप जब बेस वहाँ पे डाल रहे हैं तो वो येलो कलर किस में कन्वर्ट हो जा रहा है, रेड में। तो वो यही बोल रहे हैं कि जो टर्मरिक है ना, टर्मरिक में यदि आप एसिड ऐड करोगे तो उसका कलर येलो का येलो रहेगा, लेकिन यदि आप उसमें बेस ऐड कर रहे हो तो उसका कलर क्या हो जाएगा, उसका कलर रेड हो जाएगा। तो इसी यही है काम इंडिकेटर का कि वो एसिड में और बेस में अपना डिफरेंट डिफरेंट नेचर या फिर कलर के थ्रू शो करता है, या फिर स्मेल के थ्रू या एरोमा के थ्रू शो करेगा, ठीक है। Have you noticed that the stain of a curry on a white cloth become reddish brown when soap which is a basic in nature is scrubbed on it? तो जो बात अभी हमने बताई वही बात यहाँ पे लिखा हुआ है कि यदि आपके इसमें ड्रेस में करी का कोई दाग लग गया है सफ़ेद कपड़े में तो वो क्या हो जाता है, रेडिश ब्राउन हो जाता है। रेडिश ब्राउन हो जाता है कब, जब आप उसमें एक सोप जो कि बेसिक नेचर का है उसको रब करते हैं, ठीक है। होप यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। यदि कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखेंगे। जैसे यहाँ यहाँ पे बोला जा रहा है कि it turns yellow again when the cloth is washed with plenty of water. फिर बोला जा रहा है कि अब रेड एक बार स्टेन हो गया, अब उसको आप क्या कर रहे हैं, बहुत बार पानी से खंगारते हैं, धोते हैं बार बार, तो वो क्या हो जाता है, क्या हो जाएगा, वो वापस से फिर येलो हो जाएगा। समझ पा रहे हैं, येलो था, साबुन लगाया रेड हो गया, बहुत जा बहुत बार आप उसको क्या कर दिए, बहुत बार आप उसको क्या कर दिए, बहुत बार पानी से धो दिए तो वो क्या हो जाएगा, बहुत बार पानी से धो देंगे तो क्या हो जाएगा, वो बहुत बार पानी से धोने से वापस से येलो हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वहाँ से सारे Bases निकल गए, तो Bases जब निकल गए वहाँ से तो वापस से क्या हो जाएगा, वो वापस से येलो हो जाएगा, ठीक है। तो यही है इंडिकेटर, इसलिए टर्मरिक को क्या बोल रहे हैं, नेचुरल इंडिकेटर। यहाँ पे बोल रहे हैं you can also use synthetic indicators, तो सिंथेटिक या फिर मैन मेड या आर्टिफिशियल इंडिकेटर सब सेम है। और जैसे इसका नाम क्या होगा, मिथाइल ऑरेंज हो सकता है और फेनोलेप्थलिन, ठीक है, फेनॉल फेनॉल नेप्थलिन बोलते हैं, ठीक है।
फेनोप्थेलिन बोल सकते हैं। और to the test for acid and base. तो एसिड और बेस के लिए आप सिंथेटिक यूज़ कर सकते हैं, सिंथेटिक इंडिकेटर और नेचुरल इंडिकेटर। नेचुरल इंडिकेटर में हमने दो नाम पढ़ा, कौन कौन सा? पहला नाम था आपका लिटमस और दूसरा है आपका, दूसरा नाम था आपका टर्मरिक, ठीक है। और सिंथेटिक में जो हमने दो नाम पढ़ा, एक है मिथाइल ऑरेंज और है फेनोप्थेलिन, ठीक है, फेनोप्थेलिन, ठीक है। In this chapter will study the reaction of acid and base and how acid and bases cancel out each other effect and many other interesting thing that we will use to see in our day to day life, ठीक है, डे टू डे लाइफ। अब इसमें बोल रहे हैं कि हमने इस चैप्टर में बेसिकली पढ़ना क्या है कि एसिड और बेस का रिएक्शंस कैसे होता है, how acid and base cancel out each other, मतलब किस तरीके से नलीफाई कर रहे हैं। अभी तक हम जान रहे हैं कि एसिड और बेस आपस में एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, नलीफाई कर रहे हैं। तो कैसे नलीफाई कर रहे हैं वो, वो चीज़ हम लोग को इस चैप्टर में पढ़ना है। और भी जो भी कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो हम अपने दिन प्रतिदिन या फिर daily day to day life में यूज़ कर रहे हैं उसको हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए लिटमस सॉल्यूशन के बारे में बताया गया है कि लिटमस सॉल्यूशन बेसिकली जैसे, जैसे हम, हम लोग ना जनरली litmus paper के यूज़ टू हैं, मतलब हम लोग के पास हमेशा क्या होगा litmus paper देखते हैं, बट litmus paper भी हो सकता है और लिटमस सॉल्यूशन भी हो सकता है। तो यहाँ पे क्या बोला है, लिटमस सॉल्यूशन क्या होता है ना, एक पर्पल डाई होता है, डाई मतलब कलर होता है, ठीक है, पर्पल डाई है which is extracted from a lichen, ठीक है, लाइकेन से ऑब्टेन किया जाता है। तो लाइकेन क्या है, lichen a plant belonging to division Thallophyta and commonly used an indicator, ठीक है। ये क्या होता है कि कॉमनली यूज़ किया जा रहा है इंडिकेटर के लिए। ये सब आप जब नाइन्थ क्लास में होगे तो थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा ये सब पढ़े होगे एनिमल किंगडम, प्लांट किंगडम में, और अलेवेंथ में यदि आप बायोलॉजी लोगे तो वहाँ पे भी आपको ये सब पढ़ने का सौभाग्य प्राप्त होगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, when the litmus solution is neither acidic nor basic, मतलब बोल रहे हैं लिटमस सॉल्यूशन क्या होता है, एसिडिक नया ना ही तो एसिडिक होगा और ना ही बेसिक होगा, और इसका कलर क्या है, पर्पल है, ठीक है। मतलब यदि लिटमस न्यूट्रल स्टेट में है तो उसका कलर कैसा रहेगा, पर्पल रहेगा। सॉल्यूशन की बात हो रही है, पेपर की नहीं, ठीक है। There are many other natural material like, देखो जैसे बोला red cabbage leaf, turmeric, coloured petals of some flowers such as hydrangea, हाँ हाइड्रेंजिया, पेटूनिया, ठीक है, गेरेनियम, ये सब भी जो फ्लावर के पेटल्स हैं ना, ये लोग भी क्या करेंगे, एसिड बेस सॉल्यूशन में अपना डिफरेंट डिफरेंट कलर शो करेंगे। These are acid base indicators और समटाइम्स सिंपली कॉल इंडिकेटर्स। मतलब इनको हम लोग क्या बोल रहे हैं, एसिड बेस इंडिकेटर्स बोल रहे हैं, या फिर आप इसको सिंपली इंडिकेटर्स भी बोल सकते हैं। ये वेरिड अमाउंट ऑफ, मीन्स मतलब यहाँ पे दिया हुआ है कि किसको नेचुरल इंडिकेटर्स, जैसे कोई फ्लावर का पेटल्स है तो बहुत सारे फ्लावर्स का नाम लिख दिया। तो बेसिकली ये सब यहाँ पे इसलिए मेंशन किया है ना कि कभी कभी आपको एग्जाम में मतलब क्वेश्चन इस तरीके से दे दे कि मान लें हमने इस तरीके का पेटल यूज़ किया है, ये यूज़ किया, कंफ्यूज करने के लिए। मोरल यही है कि जो एसिड में डिफरेंट कलर शो करे, बेस में डिफरेंट कलर शो करे, या फिर एसिड में कोई कलर शो ना करे, या फिर बेस में कुछ अलग कलर शो करे, तो जिससे आप आइडेंटिफाई कर पाओ कि हाँ ये बेस है, ये एसिड है।
समझ पा रहे हो? तो हम लोग उसको क्या बोलते हैं, हम लोग उसको जनरली क्या बोल देते हैं, इंडिकेटर बोल देते हैं, ठीक है। तो यही चीज़ यहाँ पे बताया गया है। नेक्स्ट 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 क्या है यहाँ पे देखो, यहाँ पे आ गया क्वेश्चन आ गया। यहाँ पे बोला जा रहा है कि you have been provided with three test tube. ये क्वेश्चन हर बार एग्जाम में पूछता है कि वो कॉमन आईक्यू का क्वेश्चन है, ठीक है। इसके लिए साइंस का ज़रूरत नहीं है, इसके लिए बस आपको पता होना चाहिए कौन सा लिटमस किसको किस कन्वर्ट में कलर में कन्वर्ट कर रहा है, एसिड में कैसा कलर शो कर रहा है, बेस में कैसा कलर शो कर रहा है। You have been provided three test tube, आपको क्या दिया गया है, तीन टेस्ट ट्यूब दिया गया है, ठीक है, तीन टेस्ट ट्यूब दिया गया है। तो three test tube, one of them contain distilled water. अब बोला जा रहा है कि एक टेस्ट ट्यूब में क्या है, डिस्टिल्ड वाटर है, ठीक है, दूसरे में क्या है, एक में एसिडिक सॉल्यूशन है और एक में बेसिक सॉल्यूशन है। आपको नहीं पता है कि किस में क्या है, बता दिया गया है कि एक में एसिडिक वाटर है, मतलब एक में एसिडिक है, एक में बेसिक है और एक में डिस्टिल वाटर है, ठीक। अब आपको क्या क्या गया है कि if you are given only red litmus paper. अब देखो यहाँ पे क्या बोला है, आपको क्या दिया गया, सिर्फ red litmus paper. How will you identify the content of each test tube, ठीक है। तो हर टेस्ट ट्यूब का कैसे बताओगे कि किस में क्या है, ठीक है, इसमें क्या बताओगे, कैसे बताओगे बताओ। तो ये चीज़ आपको सोचना है थोड़ा, है ना। तो कैसे बताओगे, एक बार आप इसको सोचोगे। तो इसमें क्या बोला जा रहा है, इसमें बोला जा रहा है कि आपको तीन टेस्ट ट्यूब दे दिया गया है, तीन टेस्ट ट्यूब में, तीनों टेस्ट ट्यूब में क्या है बताओ, तीनों टेस्ट ट्यूब में एक में वाटर है, एक में एसिड है और एक में बेस है, और आपके पास क्या है, सिर्फ red litmus paper है। तो अभी हमने क्या पढ़ा कि red litmus paper जो होता है, red litmus paper क्या करता है बताओ, red litmus paper base, base जो होगा, जो भी बेस होगा वो क्या करेगा, रेड लिटमस को किस में कन्वर्ट करेगा, ब्लू में, ठीक है। तो जो, जो भी बेस होता है, आपको नॉलेज होना चाहिए क्या होगा, बेस क्या करता है, रेड लिटमस को कहाँ भेजता है, ब्लू में, ठीक है, रेड लिटमस को ब्लू में। और जो एसिड होता है, एसिड क्या करता है, ब्लू लिटमस को कहाँ भेजता है, रेड में, ठीक है। तो अब आपके पास है सिर्फ रेड लिटमस है, तो आप क्या करोगे, तीनों जो टेस्ट ट्यूब है ना, तीनों में बारी बारी से क्या करोगे, रेड लिटमस को डिप करोगे। जिसमें पानी होगा उसमें कोई चेंज नहीं आएगा, जिसमें एसिड होगा उसमें भी कोई चेंज नहीं आएगा, ठीक है। जिसमें बेस होगा उसमें रेड लिटमस कैसा कन्वर्ट हो जाएगा, ब्लू में कन्वर्ट हो जाएगा। जो रेड लिटमस रहेगा वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ब्लू में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक। और जो जब ब्लू बन गया तो अब जब ब्लू वाले को भी फिर डिप करोगे तो अब जब आपका रेड लिटमस ब्लू कन्वर्ट हो गया तो आप उसमें बेस का टैग लगा दोगे कि हाँ भाई ये बेस है, क्योंकि बेस ही ऐसा होता है जो रेड लिटमस को किस में कन्वर्ट करता है, ब्लू में। तो अब आपके पास जो रेड लिटमस था वो क्या बन चुका है, ब्लू लिटमस बन चुका है। तो अब उस ब्लू लिटमस को बाकी जो टेस्ट ट्यूब बचे उसमें डिप करेंगे, तो वाटर में डिप करेंगे तो ब्लू का ब्लू रहेगा, लेकिन जब आप एसिड में उसको डिप करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, ब्लू से रेड हो जाएगा वापस से। तो इस तरीके से आपको पता चल जाएगा कौन सा एसिड है और कौन सा डिस्टिल वाटर है, समझ गए। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन दिया हुआ, अब इस क्वेश्चन का डिफरेंट डिफरेंट वेराइटी हो सकता है, समझ पा रहे हो। जैसे यहाँ पे ब्लू लिटमस दिया है तो ब्लू का कलर चेंज करके रेड कर सकते हैं, समझ पा रहे हो। अब यहाँ पे जो डिस्टिल वाटर दिया है, डिस्टिल वाटर के जगह मान लो कुछ दूसरा सॉल्यूशन डाल दे जो न्यूट्रल हो, लाइक अल्कोहल के बारे में कुछ बोल दिया, फिर कुछ इस तरीके से दो सॉल्यूशन, एक एसिड और एक बेस बता दे, तो इस तरीके से आप सोच सकते हो, ठीक है। या फिर इसका अल्टरनेटिव पूछ दे, कुछ इस तरीके से पीएच पेपर डाल दे यहाँ पे, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हो सकता है क्वेश्चन। तो ये एक थोड़ी थोड़ा मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन था, आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक। अब देखो, अब यहाँ पे understanding the chemical properties of acid and bases, यहाँ पे बेसिकली बोला गया कि आपको समझना है कि एसिड क्या है, बेस क्या है। तो देखो इसमें क्या बोल रहा है कि जो आपका साइंस लेबोरेटरी है ना, वहाँ से आपको कुछ सैंपल कलेक्ट करना है, जैसे Hydrochloric acid का sample, H two S O four, nitric acid, acetic acid, sodium hydroxide, calcium, ठीक है, calcium hydroxide, potassium hydroxide, magnesium hydroxide, ammonium hydroxide. तो ये सब सैंपल आपको कलेक्ट कर लेना है लैब से अपने, ठीक। तो सही है। इसके बाद क्या है, put a drop of each, of each of the above solution on a watch glass, ठीक है। वॉच ग्लास आपको बताया कि इस तरीके का कुछ इक्विपमेंट होगा, मतलब ऐसा होता है जनरली वॉच ग्लास, ठीक है। अब इस वॉच ग्लास में आपको क्या करना है, एक एक ड्रॉप सबका डालना है, ठीक है। जितना भी सॉल्यूशन आपने ऊपर सैंपल कलेक्ट किया सबका एक एक ड्रॉप एक साथ नहीं डालना है, एक एक बार डालना है, ठीक। अब उसमें आपको क्या करना है कि उसमें आपको यहाँ पे जो भी सैंपल सॉल्यूशन है, सपोज मान लो यहाँ पे हम NaOH ले रहे हैं, NaOH, ठीक है, NaOH ले लिया। अब इसमें आपको क्या करना है, red litmus solution डाल के देखना है। तो रेड लिटमस डालोगे तो क्या होगा, तो रेड लिटमस क्योंकि ये बेस है तो रेड लिटमस का कलर चेंज होगा। ब्लू लिटमस इसमें डालोगे तो क्या होगा, फेनोप्थलीन डालोगे तो क्या होगा, मिथाइल ऑरेंज डालोगे तो क्या होगा। तो ये सब एक्सपेरिमेंट जो भी इसमें बताया हुआ है कि क्या होगा, तो वो आप हमारे एक्सपेरिमेंट वाले चैनल में देख सकते हैं कि क्या हुआ, ठीक है। लिंक हम यहाँ पे मेंशन कर देंगे। अब बोला this indicator tell us whether substance is acid और बेसिक। तो बेसिकली आप देख लो यहाँ पे क्या किया गया है कि एक एसिडिक मतलब एक नेचुरल इंडिकेटर को पकड़ा गया है और एक सिंथेटिक, और दो सिंथेटिक इंडिकेटर को बेसिकली फेनोफ्थलीन और मिथाइल ऑरेंज दोनों को यहाँ पे रखा गया है, जिसके बेसिस से आप बता सकते हैं कि कौन सा इसमें से जो भी सैंपल्स आपने कनेक्ट करा है वो क्या है, कौन सा एसिड है और कौन सा बेस है, ठीक है। अब इसमें बोल रहे हैं कि these are some substance whose odour changes, there are some substances whose odour changes in acidic and basic media, these are called olfactory indicators, let us try some of these indicator. तो मतलब बोला जा रहा है कि कुछ ऐसे इंडिकेटर्स होते हैं ना जिनका स्मेल, जिनका एरोमा या ऑर्डर वो क्या होता है, एसिड में अलग होता है और बेस में क्या होगा, अलग होगा। तो वही चीज़ आपको बोला गया है कि चेक करने के लिए कैसे चेक कर सकते हैं। तो जो, जो भी ऐसे इंडिकेटर्स होते हैं जिनका एरोमा चेंज होता है एसिड और बेस के प्रेजेंस में, उनको हम क्या बोलते हैं, ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स, ठीक है। तो ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स मतलब वो क्या करेंगे, वो अपना एरोमा या फिर गंध या स्मेल को क्या करेंगे, चेंज करेंगे। जब आप एसिड में रखोगे तो अलग स्मेल करेंगे, बेस में रखोगे तो अलग स्मेल करेंगे, ठीक है।
तो यहाँ पे एक एक्टिविटी दिया है, इसमें बोले take some finely chopped onion in a plastic bag, ठीक है, along with some strip of clean cloth, ठीक। तो आपको क्या करना है कि इसमें क्या करना है, फाइनली चॉप्ड ऑनियन लेना है, एक प्लास्टिक बैग में डाल दें इसको और उसमें क्या करें, कुछ साफ कपड़ा, जो साफ कपड़ा है उसका भी कुछ स्ट्रिप को डाल दें, ठीक है। Tie up the bag tightly and leave overnight in the fridge, fridge में डाल के रात भर छोड़ दें। The cloth strip now can be use test for acid and bases. तो अब जो आपका स्ट्रिप होगा ना उसमें क्या होगा, ऑनियन का स्मेल आ जाएगा, ठीक है, ऑनियन का स्मेल आएगा। अब क्या बोल रहे हैं, अब इसमें से आप दो क्लॉथ का स्ट्रिप को उठा लीजिए, ठीक है, उनको स्मेल करके देखिए कि बराबर स्मेल आ रहा है या नहीं आ रहा है। Keep them on a clean surface, clean surface में रखें। अब इसमें मतलब put few drop of dilute HCl solution of one strip and dilute NaOH, मतलब एक में आप NaOH डालें और एक में कॉन्सेंट्रेटेड मतलब डाइल्यूट NaOH डालें और एक में डाइल्यूट HCl डालें। तो कमेंट में आप बताएंगे कि कॉन्सेंट्रेटेड क्यों नहीं डालने बोला जा रहा है, कॉन्सेंट्रेटेड H2SO, मतलब H2SO4 या कंसनट्रेटेड HCl क्यों नहीं डालने बोला जा रहा है, डाइल्यूट क्यों डालने बोला जा रहा है, ये आप कमेंट में बताएंगे। अब क्या बोल रहे हैं, rinse both cloth strip with water and again check their odour, मतलब अब आप एक बार डाइल्यूट HCl डाल दिए और इसके बाद क्या किया, उसमें डाइल्यूट HCl डाल दिए और उसमें क्या कर दिए बताइए, उसमें NaOH डाल दिया। डालने के बाद क्या करना, उसको रिंज करेंगे वाटर से। इसके बाद उसका, उसका ऑर्डर को आप स्मेल करेंगे, ठीक है, ऑर्डर उसका कैसा चेंज हो रहा है, क्या स्मेल आ रहा है। Now take some dilute vanilla essence and clove oil and check their odour. मतलब अब यहाँ बोला जा रहा है कि एक तो एक्सपेरिमेंट आप कर ले, उसमें आप ऑनियन वाले में क्या ऐड किए, ऑनियन वाले में आपने ऐड किया acid, dilute HCl और डाइल्यूट NaCl। अब क्या बोल रहे हैं, take some dilute vanilla essence and clove oil and check their odour, ठीक है। तो आपको क्या करना है, डाइल्यूट वेनिला एसेंस लेना है, क्लोव ऑयल, इनका ऑर्डर चेक करना है। अब इसमें इनका वेनिला एसेंस का जो ऑर्डर है और क्लोव ऑयल का जो ऑर्डर है, ठीक है, इसमें आप क्या करेंगे, take some dilute HCl solution in one the test tube and dilute NaOH solution in another. एक में HCl solution ले ले एक टेस्ट ट्यूब में और दूसरे में NaOH ले ले। अब इसमें किसी में एक में वेनिला एसेंस ऐड करना है तो both test tube and shake well, मतलब जो भी टेस्ट ट्यूब है वेनिला एसेंस ऐड करके आप उसको सेक करेंगे। Check the odour once again and record the changes in odour, ठीक है। सेम सेम आपको क्लोव ऑयल के साथ करना है। तो बेसिकली यहाँ पे तीन एक्सपेरिमेंट दिया है, एक ऑनियन के साथ, एक क्लोव ऑयल के साथ और एक वेनिला के साथ। तो तीनों एक्सपेरिमेंट को आपको परफॉर्म करके देखना है कि किस में बेस में और एसिड में कहाँ पे क्या चेंजेस आ रहे हैं स्मेल में। उनके यदि स्मेल में चेंजेस आ रहे हैं तो हम उसको क्या बोलेंगे कि ये तीनों को क्या बोल सकते हैं हम लोग, ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स हैं, जो क्या कर रहे हैं कि आपका एसिड में और बेस में अलग-अलग स्मेल शो कर रहे हैं, ठीक। तो which, which of this vanilla, onion and clove can be used as olfactory indicator based on, on basis of your observation. तो अब यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, आप अपने ऑब्जर्वेशन के अकॉर्डिंग आप ये बताइए कि वेनिला, ऑनियन और क्लोव ये तीनों में से हम किसको यूज़ कर सकते हैं, किसके जैसे, ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर के जैसे। तो ये आपको बताने बोला गया। तो जब हम एक्सपेरिमेंट करेंगे उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे बता सकते हैं कि कौन सा ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर बनने लायक है और कौन यूजलेस है, ठीक है।
नेक्स्ट आ जाते हैं यहाँ पे, यहाँ पे बताया गया है कि how do acid and base react with metal, ठीक है। तो यहाँ पे बोला गया है कि एसिड और बेस मेटल के साथ कैसे रिएक्ट करते हैं, ये हमें देखना है यहाँ पे, ठीक है। देखिए इसमें क्या है, इसमें भी एक एक्टिविटी बताया गया है। बेसिकली क्लास टेन में आपको भर भर के एक्टिविटी दिया गया है, जो भी क्वेश्चंस बनेंगे ऑलमोस्ट एक्टिविटी से ही बनेंगे। आपको रिएक्शंस यहाँ पे पता, पता होना चाहिए क्या है और किस तरीके से एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। यदि आप एक्सपेरिमेंट्स को तरीके से समझते हो तो आप बहुत अच्छा आंसर लिख पाएंगे और फुल में फुल स्कोर कर पाएंगे, ठीक है। तो अब यहाँ बोला गया है कि टीचर्स का हेल्प का आवश्यकता है, बुक पढ़ने में नहीं, एक्सपेरिमेंट करने में, ठीक है। पहले जो अपरेटस यहाँ पे बताया गया, इस तरीके से आपको अपरेटस का सेटअप बना लेना है, ठीक है। देखो फिगर में आप देख पा रहे हो यहाँ अपरेटस का सेटअप दिया हुआ है जो भी है, तो आप इस तरीके से सेटअप बना लोगे। इसके बाद क्या बोला गया कि देखो इसमें बोला गया है कि इसमें पाँच एम एल आपको डाइल्यूट sulfuric acid डालना है। डाइल्यूट देखो जो भी काम हो रहा है डाइल्यूट में हो रहा है। डाइल्यूट और कंसनट्रेटेड का कंसेप्ट आपको बताया जा चुका है। डाइल्यूट मतलब वहाँ पे क्या होगा कि वहाँ पे आपका लेस कंसनट्रेटेड, मतलब वहाँ पे ज़्यादा H प्लस आयंस नहीं होंगे, कम H प्लस आयन होंगे। तो डाइल्यूट का मतलब जैसे मान ले आपको मान लो आप घर में कभी चाय बना रहे हो या फिर शरबत बना रहे हो, तो वहाँ पे यदि चीनी बहुत ज़्यादा पड़ गई है, बहुत ज़्यादा चीनी हो गया है, तो हम उसको बोलते हैं कि अब अब इसका इसको थोड़ा फीका करो। तो फीका करने के लिए हम क्या करते हैं, हम उसमें थोड़ा अलग से पानी ऐड कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि आपके पास ऑप्शन नहीं है ना कि आप उस शरबत से या चाय से चीनी को वापस निकाल दें, तो चीनी आप वापस नहीं निकाल सकते। तो आप क्या कर सकते हैं, आप उसमें वाटर ऐड कर देते हैं, तो वाटर या मिल्क ऐड कर देंगे। तो जो भी सॉल्वेंट ऐड कर रहे हैं, ऐड कर सॉल्वेंट ऐड करने से क्या होगा कि वो उसका टेस्ट ना कम मीठा लगने लगा, समझ पा रहे हो। तो यही इसी चीज़, इसी जो प्रोसेस है ना, द एडिशन ऑफ वाटर का जो प्रोसेस है ना, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं डाइल्यूशन। उसको क्या बोलते हैं हम लोग, डाइल्यूशन बोलते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या बोल रहे हैं, take five M L of dilute sulphuric acid in a test tube and add two pieces of zinc granules in it, ठीक है। तो अब आप क्या कर रहे हैं, डाइल्यूट sulfuric acid ले रहे हैं और इसमें हम क्या कर रहे हैं, जिंक ग्रेन्यूल्स ऐड कर रहे हैं। तो जैसे आप कॉर्नफ्लेक्स खाए हो ना, कॉर्नफ्लेक्स का जैसा शेप रहता है उसी तरह जिंक का ग्रेन्यूल्स मिलता है लैब में एक्सपेरिमेंट करने के लिए, ठीक है। तो वही जिंक ग्रेन्यूल ऐड कर दिया। तो अब इसमें क्या बोल रहे हैं कि जिंक ग्रेन्यूल्स के सरफेस पे क्या हो रहा है आपको ऑब्जर्व करना है। अब बोले कि जो गैस निकल रहा है, तो कुछ गैस निकलेगा, तो उस गैस को क्या करना है आपको पास करना है, किसमें पास करना है, ये जो सोप सॉल्यूशन है इसमें। जैसे मेला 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 में आप देखें, मेला मेले में जाते हैं तो कोई बंदा एक बेचता है सॉल्यूशन जिसमें आप फूकें फूकोगे तो क्या होगा, बहुत सारे बबल्स बनने लगता है। वही सॉल्यूशन को यहाँ पे रखना है, तो ऊपर से जो गैस आएगा तो ये जो बबल्स निकल रहा है ना, इस बबल्स में क्या होगा, हाइड्रोजन गैस आपका भर जाएगा। जो भी गैस निकल रहा है, मे बी हाइड्रोजन गैस तो आंसर लीक हो गया, बट पहले जो भी गैस यहाँ पे आ रहा है वो गैस यहाँ पे बढ़ जाएगा, ठीक है। अब गैस बढ़ जाएगा तो उसके सामने हमें क्या करना है, बर्निंग कैंडल ले जाना है। क्या करना है, बर्निंग कैंडल ले जाना है। तो बर्निंग कैंडल ले जाने से क्या होगा, यदि पॉप साउंड के साथ ब्रस्ट हुआ वो जो बबल है आपका, क्योंकि उस बबल में कैसा गैस भरा हुआ है, उसमें भरा हुआ है आपका हाइड्रोजन गैस, हाइड्रोजन गैस भरा होगा तो हाइड्रोजन गैस का टेस्टिंग ही यही है कि उसको यदि आप बर्निंग कैंडल या बर्निंग मैच स्टिक के पास ले जाओगे तो पॉप साउंड करके ब्रस्ट करता है, ठीक है। जैसे कभी कभी घर में लैंप जलाते हो, लैंप मतलब क्या, घी के दिए बोलते हैं ना, दिए जला लो, तो दिया दिया जलाने से पहले क्या करते हैं, हाथ को धोते हैं, हाथ को धोते हैं तो हाथ में क्या रहता है, पानी रहता है, आप उससे बत्ती बनाते हो, ठीक है। अब उसको जब जलाते हो तो वहाँ पर देखना कभी कभी ना आवाज़ करता है, ठीक है, पॉपिंग साउंड बहुत सारा क्रिएट, तो वो पॉपिंग साउंड क्यों क्रिएट हो रहा है कि हाइड्रोजन गैस कहीं ना कहीं जल रहा है आपका, ठीक है, तो उसमें पॉपिंग साउंड आता है, तो वही चीज़ें यहाँ पे आपको बताया हुआ है, ठीक है। तो ये हो गया आपका एक्सपेरिमेंट का सेटअप बनाया गया है। तो अब इसमें अब इसका कंक्लूजन क्या निकालेंगे, इसका कंक्लूजन देखो कि acid, now that the metal in the above reaction displaces hydrogen atoms from the acid as hydrogen gas and forms compound called as salt, ठीक है। तो thus a metal reaction of metal with acid can be summarised at, मतलब एसिड में जब आप मेटल ऐड कर रहे हो या मेटल में एसिड, बात एक ही है, एसिड प्लस मेटल क्या बनता है, सॉल्ट बनता है, और क्या होगा, हाइड्रोजन गैस। इसमें बोला गया है कि जब भी आप एसिड में कभी भी मेटल को ऐड कर रहे हो तो उसमें क्या होगा आपका हाइड्रोजन गैस, वहाँ से मेटल जो होता है वो क्या करता है, हाइड्रोजन गैस को डिस्प्लेस कर देता है। किस फॉर्म में, मतलब हाइड्रोजन जो आयंस है एसिड में H प्लस आयंस होता है, आपको पता है H प्लस आयंस होते हैं, तो उन H प्लस आयंस को क्या करता है, डिस्प्लेस कर देता है, किस फॉर्म में, हाइड्रोजन गैस के फॉर्म में, ठीक है। और खुद क्या करता है, सॉल्ट बना लेता है। तो वही हो रहा है कि एसिड को जब मेटल से रिएक्ट कराते हैं तो क्या बनता है, सॉल्ट बनता है, और साथ ही साथ हाइड्रोजन गैस रिलीज होता है, ठीक। देखो फिर एक एक्टिविटी है, अब बोला place a few pieces of granulated zinc metal in a test tube, add two M L of sodium hydroxide. वो बोल रहा है कि जो आप किए थे एसिड के साथ ना, अब सेम कहानी करना है, बट यहाँ पे क्या करना है आपको बेस ऐड कर देना है, ठीक है। And warm the content of the test tube. अब जो भी टेस्ट ट्यूब में आप डालें, जैसे जिंक डाल दिया, अब उसमें बेस डाले, अब उसको बोला थोड़ा हीट कीजिए। Repeat the rest of the step in activity two point three and record your observation. तो बोले कि अब जो सेम वहाँ पे किए हैं ना वही चीज़ टू पॉइंट थ्री में जो आप किए हैं वही काम टू पॉइंट फोर में भी करें और अपना एक्टिविटी को रिकॉर्ड करें। क्या किए हैं टू पॉइंट थ्री में आपको पता है, हम वहाँ पे कैंडल को बर्न किए थे, जो गैस का बबल्स आ रहा था वहाँ पे लगा रहे थे, तो ये चीज़ देखना है। तो बोले तो जो रिएक्शन होगा ना, यहाँ पे देखो N A O H plus zinc क्या बन रहा है, N A two Z N O two, ठीक है, इसका नाम क्या हो जाएगा, सोडियम जिंकेट नाम होगा, ठीक है, सोडियम जिंकेट। उसने क्या बोला कि इसमें भी हाइड्रोजन गैस निकल रहा है, तो ये वाला जब रिएक्शन आप कराओगे तो यहाँ पे भी आपको पॉपिंग साउंड मिलेगा, ठीक है। अब यह बोल रहे हैं you find again that hydrogen is formed in the reaction. अब देखो इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे लिखा है, however reactions are not possible with all metals. मतलब यहाँ पे आप यदि कोई भी मेटल डाल रहे हो, सोडियम डाल दो या फिर कोई भी दूसरा दूसरा मेटल डालोगे तो वहाँ पे ये सेम इस तरीके का रिएक्शन नहीं होगा। तो ये थोड़ा माइंड करना है कि एसिड के साथ ऑलमोस्ट ऑल मेटल रिएक्ट करके आपको हाइड्रोजन गैस रिलीज करेंगे, लेकिन जब बेस की बारी आएगी ना, तो बेस की जब बारी आएगी तो वहाँ पे सारे मेटल्स अपना हाइड्रोजन गैस नहीं रिलीज़ करेंगे। बहुत कम ही मेटल्स होते हैं जिनको हम क्या बोलते हैं, जिनको हम बोलते हैं एम्फोटेरिक इस तरीके का जो ऑक्साइड बनाते हैं वही मेटल्स यहाँ पे रिएक्ट करके आपको इस तरीके का मतलब कंपाउंड है जैसे सोडियम जिंकेट ये सब यहाँ पे बनेगा, ठीक है। सारे एलिमेंट जैसे सोडियम यहाँ पे लगा दे रहे हो या फिर पोटेशियम लगा दोगे तो वहाँ पे उस तरीके का रिएक्शन आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा जो कि यहाँ पे देखने मिल रहा है, ठीक है। तो यही लास्ट लाइन जो है यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि however such reactions are not possible with all metal, सारे मेटल्स के साथ ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट जो कॉन्सेप्ट यहाँ पे दिया है 2.1.3 में, how do metal carbonate, metal carbonate कैसे रिएक्ट करता है, ठीक है। Metal carbonate and metal hydrogen carbonate react with acids, ठीक। तो ये यहाँ पे बताया हुआ है कि किस तरीके से रिएक्ट करता है। तो इसके लिए भी एक एक्टिविटी यहाँ पे प्लान किया गया है, एक्टिविटी 2.5, ठीक है। इसमें क्या बोला गया है कि टेस्ट टू टेस्ट ट्यूब, आपको दो टेस्ट ट्यूब लेना है जिसका नाम ए और बी रख देना है। एक में आपको 0.5 ग्राम सोडियम कार्बोनेट ऐड करना है टेस्ट ट्यूब ए में, और दूसरे वाले में 0.5 ग्राम आपको सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट ऐड करना है, ठीक है। सो सोडियम कार्बोनेट और सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट आपको ऐड करना है। अब इसमें क्या करना है, जो टेस्ट ट्यूब है दोनों में, एक में हाँ add about two M L of dilute H C L in both test tube, दोनों टेस्ट ट्यूब में क्या करना है, दो एम एल आपको डाइल्यूट एच सी एल ऐड कर देना है। अब आपको बोला कि ऑब्जर्व क्या करेगा, आपको ऑब्जर्वेशन जो है उसको ना, साइंस के स्टूडेंट जो भी होंगे उनके पास ऑब्जर्वेशन अच्छा होना चाहिए। यदि आपके पास ऑब्जर्वेशन अच्छा है तो आप वहाँ पे कोई भी रिसर्च और ये सब में अच्छा योगदान दे सकते हैं, ठीक है। देखो अब यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि आपको देखो इसमें सोडियम कार्बोनेट रखे हैं और यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि डाइल्यूट Hydrochloric acid ऐड कर दिया। तो अब उसी का जो रिएक्शंस है, जो रिएक्शन होगा वो रिएक्शन को यहाँ पे लिखा है, ठीक है। इसमें क्या है कि सोडियम कार्बोनेट है, सोडियम कार्बोनेट में क्या ऐड कर दिए, एच सी एल ऐड कर दिया। सोडियम कार्बोनेट में क्या ऐड कर दिए, एच सी एल, और एच सी एल ऐड कर दिए तो यहाँ पे क्या बन रहा है, देखो एन ए सी एल बन रहा है, एच टू ओ बन रहा है और क्या बन रहा है, सी ओ टू बन रहा है। तो सोडियम कार्बोनेट में जब हम लोग एसिड ऐड करते हैं तो क्या बनता है, सॉल्ट बनता है। सॉल्ट बनने के साथ साथ वाटर निकल रहा है और साथ ही साथ कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी निकल रहा है। Same reaction sodium hydrogen carbonate के साथ कर रहे हैं, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या होगा, एच सी एल ऐड कर दिया हमने तो क्या बन गया, एन ए सी एल बन गया, एच टू ओ बन गया, सी ओ टू ने, मतलब सेम कंपाउंड्स बन रहे हैं, बट कंपाउंड का आप क्या देख पा रहे हो यहाँ पे अमाउंट, जैसे यहाँ पे दो मोल एन ए सी एल बना है, यहाँ पे कितना बन रहा है, एक मोल एन ए सी एल बन रहा है, बाकी जो भी है वो सेम है, ठीक है। तो यही चीज़ बताया गया है। अब क्या बोला जा रहा है, बोला जा रहा है कि आपके पास जो भी प्रोडक्ट बन रहा है ना, जैसे यहाँ पे सी ओ टू तो गैस बन रहा है, तो सी ओ टू गैस के फॉर्म में, तो गैस क्या होगा, बाहर निकलेगा। तो अब बोला जा रहा है कि जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को हम लोग क्या बोलते हैं, लाइम वाटर बोलते हैं। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को हम लोग बोलते हैं लाइम वाटर। तो ये लाइम वाटर जो है ना, लाइम वाटर में जब आप कार्बन डाइऑक्साइड को पास करते हैं तो आप कैसे जानोगे कि कौन सा गैस निकल रहा है, या फिर जो भी यहाँ पे बताया गया सी ओ टू है, तो आप कैसे जान रहे हो कि सी ओ टू रिलीज़ हो रहा है। तो सी ओ टू रिलीज़ हो रहा है तो उसको कंफर्म करने के लिए हमारे पास कंफर्मेटरी टेस्ट होते हैं, ठीक है। जैसे हमने वहाँ पे हाइड्रोजन के लिए पपिंग साउंड को देखा, पपिंग साउंड, ठीक है। तो उसी तरीके से यहाँ पे हम कार्बन डाइऑक्साइड का टेस्टिंग के लिए हम क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को टेस्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, लाइम वाटर, ठीक है, लाइम वाटर में कार्बन डाइऑक्साइड को पास कराते हैं। तो इससे क्या होता है, इससे बनता है हमारा C A C O three, calcium carbonate बनता है, जो कैसा कलर का होता है, वाइट प्रेसिपिटेट होता है। तो मतलब जो लाइम वाटर है ना, लाइम वाटर में जब सी ओ टू को पास करोगे तो लाइम वाटर मिल्की कलर में चेंज हो जाएगा, दूध के जैसा उसका कलर हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया। तो अब देखो इससे रिलेट करके यहाँ बताया कि on passing excess of carbon dioxide, मतलब कि मान लो कार्बन डाइऑक्साइड एक बार यदि लाइम वाटर में पास करोगे तो उसका कलर कैसा हो जाएगा, मिल्की हो जाएगा। क्यों होगा, क्योंकि वहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट बन रहा है, सी ए सी ओ थ्री बन रहा है। अब बोल रहे हैं कि जो कैल्शियम कार्बोनेट है ना, उस कैल्शियम कार्बोनेट में यदि आप और ज़्यादा सी ओ टू पास कर रहे हो, क्या कर रहे हो, और ज़्यादा सी ओ टू पास कर रहे हो, तो क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा कैल्शियम हाइड्रो, आ, इस तरीके से यहाँ पे बन जाएगा आपका, ठीक है, C A H C O three, ठीक है, कैल्शियम बाइकार्बोनेट बन जाएगा। तो इसमें क्या होगा, जब कैल्शियम बाइकार्बोनेट बनेगा तो कैल्शियम कार्बन ये क्या है, सॉल्यूबल इन वाटर है। तो सॉल्यूबल इन वाटर होने से क्या होगा, सॉल्यूबल इन वाटर होने से जो उसका मिल्की कलर है ना वो वापस से क्या होगा, डिसअपेयर हो जाएगा। मतलब जैसे मान लो कि आप पानी को आ, मतलब पानी कलर का था लाइम वाटर, उसमें आप यदि फूंक मारे सी ओ टू डाल देंगे तो क्या हो जाएगा, सी ओ टू डाल देने से क्या हो जाएगा, वो मिल्की हो जाएगा, ठीक है, मिल्क कलर का हो जाएगा। लेकिन यदि आप उसमें और C O two, C O two add करते जाओगे तो क्या बन जाएगा, कैल्शियम बाइकार्बोनेट बन जाएगा। कैल्शियम बाइकार्बोनेट बनने से क्या होगा, कैल्शियम बाइकार्बोनेट क्या होता है, सॉल्यूबल होता है, तो वो वाटर में सॉल्यूबल हो जाएगा, तो जो आपका मिल्की कलर है ना वो क्या होगा, डिसअपेयर हो जाएगा, ठीक है, मिल्की कलर आपका डिसअपेयर हो जाएगा। तो वही चीज़ यहाँ पे बताया कि एक्सेस में जब हम सी ओ टू पास करते हैं, ठीक है, लाइम वाटर में, तो वो क्या होता है, वापस से उसका मिल्की कलर क्या होगा, डिसअपेयर हो जाएगा। क्यों डिसअपेयर होगा, तो वहाँ पे कैल्शियम बाइकार्बोनेट का फॉर्मेशन हो रहा है, और कैल्शियम बाइकार्बोनेट क्या होता है, वाटर सॉल्यूबल होता है, तो इसलिए उसका कलर डिसअपेयर हो जाए। जैसे आप पानी में चीनी घोलते हैं तो पानी में चीनी घोलने से आप पानी का कलर चेंज नहीं होता है, नमक घोलते हैं तो नहीं होता है, ठीक है, तो क्योंकि वो घुल जा रहा है ना, तो जो घुलेगा नहीं ना उसके कारण कलर चेंज होता है, समझ पा रहे हो, जो घुल नहीं रहा उसके कारण क्या होगा, कलर चेंज होगा, ठीक है। अब जैसे बोल रहे हैं lime, lime stone, lime stone, chalk, marble are different form of calcium carbonate. तो लाइम स्टोन जो हो गया, चॉक हो गया, मार्बल है, सब क्या है, अलग अलग फॉर्म है किसका, कैल्शियम कार्बोनेट का। All metal carbonate and hydrogen carbonate react with acid to give corresponding salt, carbon dioxide and water. तो यहाँ पे इसको जनरलाइज फॉर्म में लिखा गया है कि जितना भी मेटल कार्बोनेट होगा, मेटल कार्बोनेट मतलब जब मेटल किसी, मतलब जो आपका मेटल कार्बोनेट है, ठीक है, मेटल कार्बोनेट या मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट है, ये या किसी एसिड से रिएक्ट कर रहा है, ठीक है, तो आपको क्या मिलेगा, सॉल्ट मिलेगा, कार्बन डाइऑक्साइड मिलेगा और क्या मिलेगा, वाटर मिलेगा। बेसिकली बताया गया कि मेटल कार्बोनेट जो आपका बन रहा है या फिर हाइड्रोजन कार्बोनेट बन रहा है, तो उसको आप क्या करोगे, उसको रिएक्ट कराओगे किसके साथ, एसिड के साथ रिएक्ट कराओगे, तो क्या बन जाएगा, सॉल्ट बनेगा, कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा और क्या बनेगा, वाटर बनेगा, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पे एक एक्सपेरिमेंट के साथ दिया हुआ है। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो टॉपिक दिया हुआ है ना, उसका नाम है how do acid and base react with each other. तो बोल रहे कि एसिड और बेस आपस में किस तरीके से रिएक्ट करते हैं, ठीक है। तो एसिड और बेस आपस में किस तरीके से रिएक्ट करते हैं तो इसको हम लोग देखेंगे नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में। अभी तक जो आपको बताया, होप आपको सब समझ में आया होगा। इसमें यदि आपको कोई डाउट है तो आप क्या करेंगे, कमेंट में मेंशन करेंगे, ठीक है। और लाइन बाय लाइन पढ़ने के लिए एनसीईआरटी को अच्छे से बेहतर एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने के लिए जुड़े रहे हमारे चैनल से, ठीक है। तब तक के लिए बाय।